श्यान्ती, 6 अप्रेल 2023 के महवाक्य, मीठे बच्चे, ऐसी कोई गफलत मत करो, जिससे माया को थपड लगाने का चांस मिली, अगर शिरिमत पर नहीं चलेंगे, तो माया थपड मार मुह फेर देगी प्रशन, सूर्यवन्शी राजधानी में एयर कंडिशन टिकट लेने का आधार क्या है, वह किने प्राप्थ होती है उत्तर, सूर्यवन्शी राजधानी में एयर कंडिशन टिकट लेने के लिए हर कदम शिरिमत पर चलना पड़ी अपना सबकुछ बाप पर अरपन करना पड़े, जो पूरे अरपन होते हैं वही सहुकार बनती है सूर्यवंशी राजधानी है ही एर कंडिशन, तुमारी एम ओब्जेक्ट ही है सूर्यवंशी पद प्राप्त करना बाकि नंबरवार पद तो है ही, गीत वहे बड़ा खुश नसीब है, ओम शान्ती, इस गीत के अर्थ को तुम ब्राह्मन कुल भूशन बच्चे ही जानते हो अभी तुम बच्चे हो ब्राह्मन संप्रदाई, फिर दैवी संप्रदाई बनेंगे बच्चों को बाब बैट समझाते हैं, जबकि बेहद का बाब सम्मुख है और उससे बेहद का वर्सा मिल रहा है बाकि और क्या चाहिए? भक्ती मार्ग कबसे चलता है? ये भी कोई को पता नहीं भक्ती मार्ग वाले भगत भगवान को अत्वा ब्राइड से ब्राइड गुरूम को याद करती हैं परंतु वंडर यह हैं, बाब को जानते नहीं, ऐसा कब देखा? सजनी साजन को नहीं जाने तो याद कैसे कर सकी? भगवान तो सबका बाप थहरा, बच्चे बाप को याद करते हैं, परंतु पहचान बिगर याद करना सब व्यर्थ हैं, इसलिए याद करने से कोई फाइदा नहीं निकलता याद करते करते कोई भी उस एम ओबजेक्ट को पाते नहीं, भगवान कोन है, उससे क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं जानते इतने सब धर्म हैं, क्राइस्ट बोध आदी प्रेसेप्टर अत्वा धर्म स्थापन करने वालों को उनके फालोवर्स याद करते हैं, परंतु उनको याद करने से हमको क्या मिलना है, कुछ भी पता नहीं है, इससे तो जिसमानी पढ़ाई अच्छी है, एम ओबजेक्ट त गुरू से क्या मिलता है, वह समझ सकते हैं, गुरू से क्या मिलता है, यह कोई भी नहीं समझ सकते, अब तुम बच्चों को निश्चे हुआ है, कि हम बाप के बनी हैं, बाबा हमको पाँच जार वर्ष पहले मुआफिक आ करके स्वर्ग का मालिक बनाते हैं, अत्वा शान् धाम का मालिक बनाती है बाप कहते हैं लाडले बच्चों तुम मुझसे अपना वर्सा लेंगे ना सब कहते हैं हाँ बाबा क्यों नहीं लेंगे अच्छा चंदरवन्शी रामपद पानिमे राजी होंगे तुमको क्या चहिए बाप सोगात ले आई है तुम सूर्यवन्शी लक्षमी को वरिंगे या चंदरवन्शी सीता को श्री राम के पुजारी स्री कृष्न का नाम सुनना नहीं चाहती है स्री राम को तृता में स्री कृष्न को द्वापर में ले गई है वह समझते हैं राम बड़ा है यह उन्हों का आपस में जगड़ा हो जाता है जैसे छोटे बच्चों का जगड़ा होता है न बाप एट समझाते हैं हुभु जैसे कल्प पहले समझाया था फिर से समझा रही है तुम फिर से आकर वर्सा ले रही हो तुम्हारी एम ओबजेक्ट है ही बेहद का वर्सा लेनी की वह है सूर्यवंशी राज्यपद सेकिंड ग्रेड है चन्द्रवंशी जैसे एर कंडिशन से उच तो कुछ होता नहीं एर कंडिशन फर्स्ट क्लास सेकिंड क्लास होता है न तो सत्यू की पूरी राजधानी एयर कंडिशन समझो फिर है first class तो भाप कहते हैं तुम एयर कंडिशन का सुरेवन्षी राजे लेंगे वा चंदरवन्षी first class का उससे भी कम तो फिर second class में नमबरवार वारिस बनू फिर तुम पीछे-पीछे आकर राज्य पाएंगे नहीं तो थर्ड क्लास प्रजा फिर उनमें भी टिकट रिजर्व होती है फर्स्ट क्लास रिजर्व, सेकंड क्लास रिजर्व नंबरवार दर्जे तो होती है न सुख तो वहाँ है ही बाकि कमपार्टमेंट तो अलग-अलग है सहुकार आदमी टिकट लेंगे एर कंडिशन की तुम्हारे में सहुकार कून बनते हैं जो सब कुछ बाप को दे देती हैं बाबा यह सब कुछ आपका है भारत में ही महिमा गाई हुई है सोदागर, रतनागर, जादूगर यह महिमा है बाप की ना की स्रीक्रिश्न की स्रीक्रिश्न ने तो वर्सा लिया सत्यूग में प्रालब्द पाई वह भी बाप का बना प्रालब्द कहीं से तो पाई होगी न लक्ष्मी नारायन सत्यूं में प्रालब्द भोगते हैं। अब तुम बच्चे अच्छी रिती जानते हो। जरूर उन्होंने पाष्ट में प्रालब्द बनाई होगी ना। भारत की महिमा बहुत है। भारत जितना उच देश कोई हो नी सकता। भारत ही परमपिता परमात्मा का बर्थ प्लेस है। यह राज कोई की बुद्धी में नहीं बैठता। परमात्मा ही सबी को सुक शानती देती हैं आदा कल्प के लिए। भारत नंबर वन तीर्थ है। परंतु गीता में नाम डाल द दिया है स्रीक्रिष्ण का इसलिए इसका मर्टबा कम हो गया है। नहीं तो सभी मनुष्य उस बाप को ही मानते और कोई पर फूल नहीं चड़ाते। सर्व का पतित पावन बाप उनका सोनाथ मंदिर है। शिव पर ही सभी आकर माथा टेकते हैं। परंतु ड्रामा अनुसा एक बाप को भूलने से स्रिष्टिक की हालत कैसी हो जाती है। इसलिए शिव बाबा आते हैं। कोई तो निमित बनती है ना। अब बाप कहते हैं अशरीरी भाव। अपने को आत्मा निश्चे करो। मैं आत्मा किसकी संतान हूँ ये कोई जानते नहीं है। वंडर है ना। कहते भी हैं, ओ गोड़ फादर रहम करो, शीव जैंती भी मनाती हैं, परंतु वह कब आय थे, यह कोई को पता नहीं है, यह पाँच अजार वर्ष की बात है, बाप ही आकर नई दुनिया सत्युग स्थापन करती हैं, सत्युग की आयू लाखो वर्ष तो है नहीं, बाप बच्चों को कितना सहज कर समझाते हैं, सिर्फ याद करो, ग्रस्त वैवार में रहते कमल फूल समान बनो, विश्णु को ही सभी अलंकार दिये हैं, शंख भी दिया है, कमल पुष्प भी दिया है, वास्तम में देवताओं को यह अलंकार थोड़े ही दे जाते हैं, यह क इतनी गुहिये गंभीर बाती हैं, हैं ब्रहमनों के अलंकार प्रंतो ब्रहमनों को कैसे देवी, आज ब्रहमन है, कल शुद्र बन पड़ते है, ब्रुमा कुमार से शुद्र कुमार बन पड़ते, माया देरी नहीं करती। अगर कोई गफलत की, बाप की श्रीमत पर ना चला, बुद्धी खराब हुई, तो माया अच्छी तरहें चमाट मार मुह फेर देती है, मनुष्य गुसे में आकर कहते हैं न थपड मार मुह फेर दूँगा, तो माया भी ऐसी है, बाप को भुले और माया एक सेकिन में थपड लगाए मुह फेर देती हैं, जैसे एक सेकिन में जीवन मुक्ती पाते हैं, ऐसे सेकिन में जीवन मुक्ती खतम कर देती हैं, कितने अच्छे अच्छे को माया पकड लेती हैं, देखती है कि यह कहां गफलत में हैं, तो जट थपड लगा देती हैं, बाप तो बच्चों का म पुरानी दुनिया से फेर कर नई दुनिया तरफ करते हैं लोकिक बाप कोई गरीब होता है पुरानी जोपड़ी में रहता है फिर नया बनाते हैं तो बच्चे की बुद्धी में बैठ जाता है कि बस अब नया मकान तयार होगा हम बैठेंगे यह पुराना तोड़ देंगे तुम्हारे लिए भी अब बापने हथेली पर बहिश्ट लाया है वा वैकुंठ लाया है कहते हैं लाडले बच्चे आत्माओं से बात करते हैं इन आखों द्वारा तुम बच्चों को भी देख रही हैं कश्मीर में ब्रामन लोग बहुत होते हैं श्राद आदी भी वहां खिलाते हैं ब्रामनों में आत्मा को बुलाते हैं यह सभी साक्षातकार का राज रखा हुआ है ऐसे नहीं की आत्मा कोई से निकल कर आती है अपने बढ़ों की आत्मा को बुलाते हैं उनके लिए सबी कुछ तयार रखते हैं, समझते हैं फलाने की आत्मा आएगी, फिर उनसे पूछा भी जाता है, आगे आत्मा बोलती थी, फिर उनसे पूछा जाता है, आप राजी खुशी हैं, वह सुनाती है, यह भी ड्रामा अनुसार चलता है, कभी-कभी बताते भी हैं मैंने फलाने घर में जनम लिया है यह सब साक्षातकार की रिती ड्रामा में बनी हुई है जो रिपीट होती है बाकी आत्मा कोई आती नहीं है आगे टेबूल में भी बुलाते थे बाबा को सभी अनुभव है अब टेबूल में तो आत्मा आना सके, जिसने जो कुछ किया था वहे ड्रामा में था, सो हुआ, ड्रामा को कितना अच्छी रिती पकड़ना पड़ता है, भोग लगाया जाता है, आत्मा को बुलाया जाता है, ये सभी ड्रामा में नूद है, इसमें संशे की कोई बात नहीं, नए आदमी ना समझने के कारण मूझते हैं बाप जादोगर भी है ना समझाते हैं मैं भी ड्रामा के वश में हूँ ऐसे नहीं ड्रामा के विगर कुछ कर सकता हूँ नहीं, बच्चे बिमार पड़ते हैं ऐसे नहीं मैं ठीक कर दूँगा ओप्रेशन कराने से चुड़ा दूगा नहीं, कर्म भोग तो सभी को भोगना ही है तुमारे उपर तो बोज्ञा बहुत है क्योंकि तुम सभी से पुराने हो सतो प्रधान से एकदम तमो प्रधान बने हो अब तुम बच्चों को बाप मिला है तो बाप से वर्षा लेना चाहिए तुम जानते हो कल्प कल्प हम ड्रामा अनुसार बाप से वर्षा लेते हैं जो सूर्यवन्शी, चंद्रवन्शी घराने के होंगे वह अवश्य आएंगे जो देवी देवता थे, फिर शुद्र बन गई है फिर वही ब्रामन बन देवी संप्रदाई बनेंगे यह बातें बाप बिगर कोई समझा ना सके बाप को बच्चे कितने मीठे लगते हैं कहते हैं तुम वही कल्प व्याले मेरे बच्चे हो मैं कल्प कल्प आकर तुमको पढ़ाता हूं कितने वंडरफुल बाती हैं निराकार भगवानु वाच शरीर से वाच करेंगे ना शरीर अलग हो जाता तो आत्मा वाच करना सके आत्मा डिटेच हो जाती है अब बाप कहते हैं अशरीरी भव ऐसे नहीं कि प्राणाया मादी चड़ाना है नहीं समझना है मैं आत्मा अविनाशी हूं मेरी आत्मा में 84 जन्मों का पार्ट भरा हुआ है बाप खुद कहते हैं मेरी आत्मा भी जो एक्ट करती है वह पार्ट भरा हुआ है भक्ती मार्ग में भी वही पार्ट चलता है कोई ने शराब पिया ही नहीं है तो टेस्ट का पता कैसे हो सकता है ज्यान भी जब लेवें तब पता पड़े ज्यान से ही सद्गती होती है बाप कहते हैं मैं सर्व का सद्गती दाता हूं सर्वो द्या लेडर्स है ना कितने किसम किसम की है वास्तों में तो सर्व पर दया करने वाला बाप है ना सभी कहते हैं हे भगवान रहम करो तो सभी पर रहम वह करती है बाकी सब हैं खुद के रहम करने वाले बाप तो सारी दुनिया को सतो प्रधान बनाती है उसमें तत्यों भी आजाती है यहे काम एक परमात्मा का ही है, तो सर्वो दया का अर्थ कितना बड़ा है, एकदम सर्वो पर दया कर देते हैं, स्वर्ग की स्थापना में कोई भी दुखी नहीं होता है, वहां नमबर वन फरनिचर, वैभव आदि मिलते हैं, दुख देने वाले जानवर, मक्की, मच्छर आ आदी कोई होता नहीं, यहां भी बड़े आदमी के घर में कितनी सफाई होती है, कभी तुम मक्ही नहीं देखेंगे, कोई मच्छर घुस ना सके, स्वर्ग में कोई की ताकत नहीं, जो ऐसे गंद करने वाली कोई चीज हो, नहीं, नैचुरल फूलों आदी की खुश्बू रह अब सुक्षमवतन में तो कुछ है नहीं, यह सभी साक्षातकार हैं, वैकूंट में कितने अच्छे फल बगीचे आदी होते हैं, सुक्षमवतन में थोड़े ही बगीचा रखा है, यह है सभी साक्षातकार, यहां बैठे हुए तुम सभी साक्षातकार करते हो, गीत भी बाप मिला है और क्या चाहिए बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लेती हैं तो बाप को याद करना चाहिए बाप की मत मशूर है श्रीमत से हम स्रेष्ट ते स्रेष्ट बनेंगी सन्यासी कहते हैं यह काग विष्टा समान सुख है परंतो उनों को यह पता नहीं है कि सत्यों में सदैव सुख था चोटेपन में यह राधे कृष्ण है इनके चरित्र आदे कुछ है नहीं स्वर्ग के बच्चे होते ही अच्छे हैं भल करके मुरली से डांस आदी करते होंगे बाकी ज्यान नहीं सुनाते स्रिक्रिष्ण को मुरली दी है तब भला सरस्वती कहां गई सरस्वती को तो सितार देती हैं तो बड़ी वह ठहरी न यह सब है भक्ति मार्ग गुडियों का खेल देवी देवताओं की मुर्ती बना कर पूजा आदी करके फिर डुबो देती हैं इस पर तुम्हारा एक गीत भी बना हुआ है इसको कहा जाता है ब्लाइंड फेथ अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मोर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मोर्निंग और नमस्ते जी धाना के लिए मुख्य सार पहला पोइंट हर एक इस ड्रामा के वश है इस ड्रामा की किसी भी सीन को देखते संशय नहीं उठाना है ड्रामा के हर राज को अच्छी रिती समझ कर अडोल रहना है अपने को अविनाशी आत्मा समझ इस शरीर से डिटेज हो अशरीरी बनने का अभ्यास करना है वर्दान करावन हार की स्मृती द्वारा बड़े से बड़े कारिये को सहज करनी वाले निमित करन हार भव विस्तार बाप दादा स्थापना का बड़े से बड़ा कारिये स्वेम करावन हार बन निमित करन हार बच्चों द्वारा करा रही है करन करावन हार इस शब्द में बाप और बच्चे दोनों कमबाइन है हाथ बच्चों का और काम बाप का हाथ बढ़ाने का गोल्डन चांस बच्चों को ही मिला है लेकिन अन्भव यही करते हो कि कराने वाला करा रहा है निमित बनाए चला रहा है हर करम में करावन हार के रूप में साथी है स्लोगन ग्यानी तु आत्मा वह है जो अरजी डालने के बजाए सदा राजी रही अच्या ओम शांती